नमस्कार साथियों, UpscMaster में आपका स्वागत है। मित्रों, tughlaq vansh ने Delhi Sultanate पर सर्वाधिक वर्षों तक शासन किया। शासन के ये वर्ष वजारत के चरमोत्कर्ष के रूप में जाने जाते हैं। इसी वंश के शासक मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में Delhi Sultanate ने अपना चरम बिंदु देखा और इसी के शासनकाल में सल्तनत का पतन प्रारंभ हुआ और इसके चचेरे भाई और उत्तराधिकारी firoz shah tughlaq के शासनकाल में सल्तनत का यह पतन कुछ तेज हो गया। इस लेक्चर में हम ब्रीफली डिस्कस करेंगे फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ के बारे में, जिसने Delhi Sultanate पर शासन किया 1325 से इक्यावन तक। इस लेक्चर में हम ब्रीफली डिस्कस करेंगे फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ के बारे में जो सामान्य जानकारियां हैं उन पर। साथ ही हम करेंगे इसकी नीतियों पर चर्चा, जो है इसकी प्रशासनिक नीति, आर्थिक नीति, धार्मिक नीति या अन्य लोक कल्याणकारी नीति। फिर हम देखेंगे फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ को एक आदर्श मुस्लिम शासक के रूप में, और हम यह भी जानने की कोशिश करेंगे कि क्या फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ को अकबर के पूर्वगामी के रूप में देखा जा सकता है। फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ के पिता का नाम रज्जब था, इसकी माता का नाम बीबी नैला था, जो अबोहर के राजपूत भट्टी शासक रणमल की पुत्री थी। मित्रों, इतिहास में आप देखेंगे कि जो मिश्रित रक्त से हैं, जिनके पिता राजवंश में मुस्लिम हैं और माताएं हिंदू रही हैं, तो उन पर ये प्रेशर रहा है अपने आप को एक सच्चा मुसलमान सिद्ध करने का, और वो शासक कट्टर बने हैं। आप firoz shah tughlaq को देख लीजिए, या लोधी वंश में सिकंदर लोधी को देख लीजिए, या आप औरंगजेब को देख लीजिए। हम यह देखेंगे कि इसका प्रभाव इसकी सभी नीतियों पर पड़ा। मोहम्मद बिन तुगलक जब ठट्टा अभियान पर था तो इसी बीच इसकी मृत्यु हो गई थी 20 मार्च 1351 में। चूंकि मोहम्मद बिन तुगलक का कोई वैध उत्तराधिकारी नहीं था, तो इसलिए उसके वजीर, जिसका नाम था ख्वाजा जहां, उसने अपनी दावेदारी पेश की कि वह सुल्तान बनना चाहता है, क्योंकि उसके अंदर भी सुल्तानों का रक्त है, उसके वंशज भी कभी सुल्तान नहीं हैं। जबकि उलेमाओं का समर्थन था firoz shah tughlaq को। वो चाहते थे कि फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ ही इसका वैध उत्तराधिकारी है, चचेरा भाई है। विवाद काफ़ी बढ़ गया। विवाद की स्थिति में चिराग दहलवी ने इसकी जांच की और पाया कि ख्वाजा जहां के रक्त में सुल्तानों का रक्त है ही नहीं, तो इसको नकार दिया गया और फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ को सुल्तान घोषित किया गया। इसका पहला राज्याभिषेक थट्टा में ही हुआ और पुनः जब ये अगस्त तेरह सौ इक्यावन में दिल्ली लौटा तो इसने दिल्ली में भी अपना राज्याभिषेक कराया। दो बार राज्य अभिषेक कराने वाला यह सल्तनत का पहला सुल्तान था। फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ को कांटों भरा ताज मिला था और यह ताज भी उसे उलेमाओं की कृपा पर मिला था। जब मोहम्मद बिन तुगलक शासन कर रहा था तो सल्तनत में इतनी लचरता आ गई थी कि कुछ राज्य स्वतंत्र हो गए थे, जैसे आप देखें विजयनगर साम्राज्य दक्षिण में, और इसके अलावा हसन गंगू ने एक बहमनी राज्य की स्थापना की थी। बंगाल भी स्वयं को स्वतंत्र कर चुका था। और दूसरा हम देखें कि उलेमाओं की दया से ही फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ सल्तनत का सुल्तान बना था। जब फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ सुल्तान बना तो उसने इन स्वतंत्र राज्यों को जीतने का प्रयास नहीं किया, केवल बंगाल को छोड़कर। इसने बस ये सोचा कि जो राज्य सल्तनत की सीमा में है उन्हीं पर नियंत्रण लगातार कायम रखा जाए। और चूंकि उलेमाओं की कृपा से यह सल्तनत का सुल्तान बना था तो इसलिए इसका यह भी प्रयास रहा कि यह उलेमाओं को खुश रखे। तो हम जाने इसके उलेमाओं व अमीरों के संबंधित नीति, तो जितने भी इसने कार्य किए वो इनको प्रसन्न करने के लिए किए। जैसे कि अब तक कोई भी सुल्तान प्रॉपर इस्लाम के अनुरूप शासन नहीं करता था, चाहे मोहम्मद बिन तुगलक हो या उससे पहले खिलजी वंश में देखें अलाउद्दीन खिलजी हो, या उससे हम पहले शमसी वंश में देखें तो इल्तुतमिश हो, कोई भी हो, किसी ने भी प्रॉपर इस्लाम के आधार पर शासन नहीं किया था, क्योंकि सभी सुल्तान ये समझते थे कि दिल्ली सल्तनत में बहुसंख्यक हिंदू हैं और यहाँ शासन करने वाले मुस्लिम हैं। तो इन बहुसंख्यकों की भावनाओं को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, अन्यथा सल्तनत की नींव हिल जाएगी। यदि सैन्य नीति को देखें तो वहाँ भी प्रभाव झलकता है। और आर्थिक सुधारों में अगर हम देखें, कृषि सुधार, राजस्व सुधार, कर सुधार, उद्योग धंधे, मौद्रिक सुधार या शहरीकरण, इन पर हमें चर्चा करनी है। तो फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ के कृषि और राजस्व सुधारों को यदि देखा जाए, हम यह भलीभांति जानते हैं कि मोहम्मद बिन तुगलक के समय त्राही त्राही मच चुकी थी और उसने दोआब के क्षेत्र में कर वृद्धि उस समय कर दी थी जब वहाँ सूखा अकाल जैसी समस्याएं विद्यमान थी। हम यह कह सकते हैं कि कृषि क्षेत्र की अवनति, कृषक असंतोष और अकाल फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ को विरासत में प्राप्त हुए थे।
परंतु फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ ने इन चुनौतियों का सामना किया और कृषि क्षेत्र की उन्नति के लिए कई कदम उठाए। सबसे पहला कदम ये था कि जो दोआब क्षेत्र में लोग विद्रोह कर रहे हैं उनको जैसे तैसे दबाया जाए। तो मोहम्मद बिन तुगलक ने जो ऋण उन्हें प्रदान किया था सोनधर या तकावी, सबसे पहले इसने वह माफ कर दिया। फिर हम देखें इसने जो राजस्व सुधार में किया कि वास्तविक उपज के आधार पर कर का निर्धारण किया और लगान की दर को घटाकर एक तिहाई कर दिया। अब तक मोहम्मद बिन तुगलक तो आधा कर तक वसूल लिया करता था। साथ ही इसने कृषकों को अच्छे बीजों का उपयोग, उन्नत किस्म की फसलों के उत्पादन की सलाह दी और फसल चक्र प्रणाली अपनाने का सुझाव दिया और वाणिज्यिक कृषि को प्रोत्साहित करने के भी प्रयास किए। ऐसा करने वाला भी ये सल्तनत का पहला सुल्तान था। इसने कृषि क्षेत्र में क्रांति लाने के उद्देश्य से नहरों का निर्माण शुरू किया। हालांकि गयासुद्दीन तुगलक इससे पहले नहरों की खुदाई के काम करवा चुका है। इसके शासनकाल में हम पांच बड़ी नहरों का उल्लेख जगह-जगह पाते हैं। इनमें जो दिल्ली में यमुना नदी से हिसार तक जाती थी, यही सबसे लंबी नहर थी और इसे ही उलूगखानी नहर का नाम दिया गया था। दूसरी नहर सतलज से घग्गर तक जाती थी, ये राजवाड़ी नहर थी। तीसरी पंजाब से सिरमौर तक और फिर आगे झांसी तक निकल जाती थी। चौथी यमुना नदी से फिरोजाबाद तक। इन नहरों के निर्माण से यह देखने को मिला कि कृषि क्षेत्र में उपज में वृद्धि हुई और बंजर भूमि जो थी उसको उर्वर बनाने में भी काफ़ी सहायता मिली। फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ ने इन नहरों की देखरेख के लिए दक्ष अधिकारियों की नियुक्ति की और इसके अलावा इसने दिल्ली के आसपास 1200 नए फलों के बाग भी लगवाए। फल के इतने ज़्यादा संख्या में बाग लगवाने वाला भी यह पहला सुल्तान था। यूपी पीसीएस में एक बार प्रश्न पूछा गया है कि किस सुल्तान ने फलों की खेती को प्रोत्साहित किया था, तो आपका यहाँ उत्तर बिल्कुल स्पष्ट है, फ़िरोज़ शाह तुग़लक़। इन सुधारों का परिणाम देखने को मिला कि राज्य की आय जो है वो धीरे-धीरे पटरी पर आने लगी और किसानों का जो असंतोष लगातार बढ़ रहा था उसका सामना फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ को नहीं करना पड़ा। दूसरा, इसने राजस्व में वृद्धि करने के लिए नहरों से सिंचित कृषि पर हक ए सर्ब नाम का एक सिंचाई कर लगाया। इन सबों का परिणाम यह देखने को मिला कि एक लाख अस्सी हजार टंका की आमदनी जब राज्य की हुई तो जो मृत्युशैया पर सल्तनत की आर्थिक व्यवस्था लेट चुकी थी वो फिर से पटरी पर आ गई। और इसी मजबूत अर्थव्यवस्था के बदौलत फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ कुछ लोक कल्याणकारी कार्य भी कर सका।
इसने राज्य आमदनी का ब्यौरा निकालने के लिए ख्वाजा हुसामुद्दीन को नियुक्त किया, जिसने निकाला कि राज्य को सालाना छः करोड़ पचासी लाख आमदनी होती है, जो महसूस किया गया कि किसी भी सल्तनत को चलाने के लिए बहुत कम है। फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ ने कर सुधार भी किए। सल्तनत काल में अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद बिन तुगलक दो ऐसे शासक रहे हैं जिन्होंने सबसे ज़्यादा कर वसूला है और इन्होंने करों को तीस से भी ज़्यादा कर दिया था। हालांकि कुछ इतिहासकार तेईस करों की बात करते हैं, पर सत्यता चाहे जिसमें हो, तो फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ ने इन लगभग तेईस से तीस करों को समाप्त कर दिया। और चूंकि इसे उलेमाओं को खुश करना था, शरीयत के आधार पर शासन चलाना था, तो इसी के आधार पर चार कर वसूले। सबसे पहला कर था खराज। यह गैर मुसलमानों से लिया जाने वाला भू राजस्व था और शरीयत के मुताबिक यह एक बटा तीन से एक बटा पाँच भाग तक वसूला जाता था। फिर हम देखें खम्स, वह सैनिकों द्वारा युद्ध में लूटा गया माल हुआ करता था। मोहम्मद बिन तुगलक तक यह व्यवस्था देखने को मिलती थी कि चार बटा पाँच भाग तो राज्य ले लिया करता था और एक बटा पाँच भाग इसको सैनिक ले लिया करते थे। चूंकि सैनिकों को भी असंतोष था, तो इसलिए इसने तुष्टिकरण की नीति अपनाते हुए व्यवस्था की शरीयत के आधार पर कि अब से चार बटा पाँच भाग सैनिक लेंगे और एक बटा पाँच भाग राजकोष में जमा किया जाएगा। इसने जजिया भी वसूला, जो गैर मुस्लिमों से वसूला जाने वाला कर था। फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ ऐसा सुल्तान था जिसने ब्राह्मणों से भी जजिया कर वसूला। अब तक जजिया वसूला जा रहा था, परंतु ब्राह्मणों से जजिया नहीं वसूलते थे। स्थिति देखने को मिली कि दिल्ली में कुछ ब्राह्मण भूख हड़ताल पर बैठ आए, परंतु सुल्तान ने कुछ नहीं समझा। सुल्तान अपने निर्णय पर अड़िग रहा। मजबूरन कुछ धनाढ्य हिंदुओं ने यह निर्णय लिया कि वो ब्राह्मणों के बदले का जजिया स्वयं अदा करेंगे। इसने जकात भी वसूला, जो मुसलमानों से वसूला जाने वाला धार्मिक कर था, जो उससे वसूला जाता था जिस मुस्लिम की संपत्ति इक्यावन तोला चांदी या सात तोला सोना के बराबर हो। यह उनकी कुल वार्षिक आय का दो दशमलव पाँच प्रतिशत हुआ करता था। इन चार करों के अलावा इसने जो नहरों से सिंचित भूमि है उससे हक के सर्व नाम का एक सिंचाई कर भी वसूला, जो कुल उत्पादन का एक बटा दस होता था। इन करों के अलावा फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ ने कोई कर नहीं लगाया।
फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ ने उद्योग धंधों के विकास पर भी ध्यान दिया। इसके शासनकाल में दो प्रकार के उद्योग धंधों का हम उल्लेख पाते हैं। सबसे पहले रातीबी उद्योग धंधे या रातीबी कारखाने, जो आम जन और पशुओं के लिए वस्तुओं का निर्माण करते थे, और दूसरे गैर रातीबी कारखाने जो सुल्तान व राज परिवार के लिए वस्तुओं का निर्माण करते थे। और इस प्रकार के 36 कारखानों का उल्लेख किया गया है। फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ ने अपने शासनकाल में मौद्रिक सुधार भी किए और तीन प्रकार के सिक्के चलाए। पहला सिक्का देखें ससगनी, जो चांदी का था, छह जीतल का, और अद्धा तांबे का होता था और बिरव होता था चांदी का। इसने अपने सिक्कों पर अपना नाम, अपने पुत्रों का नाम और उनमें से जो इसने अपना उत्तराधिकारी छांटा हुआ था फतेह खां, उसका नाम भी अंकित करवाया। फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ ने यह निरंतर प्रयास किया कि जो मृत्युशैया पर अर्थव्यवस्था लेट चुकी है उसको खड़ा किया जाए और लोक कल्याणकारी कार्य भी किए जाए। जब स्थिति कुछ इस प्रकार की हुई तो इसने इन क्षेत्रों में भी कार्य किया और देखें इसमें निर्माण कार्य भी इसने अनेक किए। जैसे पुनर्निर्माण कार्य में हम देखें तो इसने इल्तुतमिश से लेकर मोहम्मद बिन तुगलक का मकबरा, निज़ामुद्दीन औलिया का मकबरा और कुतुब मीनार का पुनर्निर्माण कराया। कुतुब मीनार की पांचवी जो इमारत थी वो ध्वस्त हो चुकी थी बिजली गिरने के कारण, तो इसने उसकी मरम्मत करवा दी थी। साथ ही इसने हौज शमसी और हौज इलाही की भी मरम्मत करवाई थी। इसने भवन और नगर निर्माण भी बेहतर ढंग से कराए। भवन निर्माण के स्तर पर देखा जाए तो फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ ने एक लोक निर्माण विभाग गठित किया और इसके प्रमुख वास्तुकार मलिक गाजी सहना थे। कोई भी इमारत बननी होती थी उसका बजट सैंक्शन होता था और बजट जो है वजीर के पास जाता था, वजीर के स्टाम्प के बाद ही वो फाइनल हो जाया करता था। ऐसा कहा जाता है कि फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ ने लगभग 300 नए शहरों की स्थापना की, जिनमें फिरोज़ाबाद है, हिसार फिरोजा है, फिरोजपुर है और अपने चचेरे भाई मोहम्मद बिन तुगलक उर्फ जौना खां की याद में इसने जौनपुर नगर को भी बसाया। इसके प्रमुख भवनों में हम देखें जामा मस्जिद, काली मस्जिद, बेगमपुरी मस्जिद, खिड़की मस्जिद, खान जहाँ तेलंगाना का मकबरा एग्जाम में पूछा गया, मोस्ट इंपोर्टेंट है। और नहरों का निर्माण तो आप देख ही चुके हैं। कुछ इतिहासकार कहते हैं 5 नहरें हैं, कुछ कहते हैं 6 नहरें थी, पर ऐसा बिल्कुल स्पष्ट है कि इनमें से अधिकांश नहरें हरियाणा क्षेत्र को काफ़ी लाभान्वित करती थी। फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ ने अपने शासनकाल में अनेक कल्याणकारी कार्य कराए।
और इस बात पर जोर दिया कि राज्य केवल सजा देने का काम ही नहीं करता, कर वसूलने का काम ही नहीं करता, बल्कि वह जन कल्याण का भी कार्य करता है। और इसी दृष्टि से देखें तो इसने मृत्युदंड और अंगभंग जैसे जो दंड होते थे उनको भी समाप्त कर दिया था। इसके अलावा इसके कल्याणकारी कार्यों में हम देखें तो दीवान इस्तिहाक विभाग की स्थापना की थी, जो एक पेंशन विभाग हुआ करता था, वृद्धों को पेंशन दिया करता था। दारुल सफ़ा की स्थापना की, जो एक निःशुल्क चिकित्सालय हुआ करता था, जिसमें राज्य द्वारा योग्य और अनुभवी हकीमों की नियुक्ति की जाती थी, जो मुफ्त में इलाज करते थे और मुफ्त में ही दवाइयाँ उपलब्ध कराते थे। इसने दीवान खैरात नाम से एक विभाग बनाया, जो एक प्रकार की दानशाला था। इसमें ज़रूरतमंदों को यथासंभव सहायता दी जाती थी और इसके अलावा यह डिपार्टमेंट गरीब मुस्लिम कन्याओं के विवाह का भी खर्च वहन करता था। इसने प्रत्येक क्षेत्र में एक रोजगार कार्यालय की स्थापना की, जो अपने अपने क्षेत्र में बेरोजगार लोगों का पंजीकरण करता था और यह पंजीयन शहर के कोतवाल के पास भेजा जाता था और यहाँ से उन्हें सुल्तान के पास भेजा जाता था और जहाँ उनको रोजगार के अवसर हों वहाँ उनको भेज दिया जाता था। इसने दीवान बंदगान नाम से एक अलग विभाग बनाया, जो मुख्यतः संबंधित होता था दासों के कल्याण से और उनकी उचित देखभाल से। इसने दासों के योग्यता अनुसार उन्हें प्रशिक्षण और नियोजन की व्यवस्था को भी अपनाया। इसके अलावा फ़िरोज़ शाह तुगलक ने सरायों का निर्माण कराया, मदरसों का निर्माण कराया, अनुवाद विभाग ट्रांसलेट डिपार्टमेंट की भी स्थापना की ताकि हिंदू मुस्लिम एक दूसरे को बेहतरी से समझ सकें। साथ ही इसने राज्य के खर्च पर हज की व्यवस्था भी की और ऐसा करने वाला यह सल्तनत का पहला सुल्तान था। फ़िरोज़ शाह तुगलक अपनी धार्मिक नीति की वजह से काफ़ी इतिहास में चर्चा का बिंदु रहा है। यह सल्तनत का पहला सुल्तान था जिसने शरीयत के आधार पर प्रशासन चलाया और इस प्रशासन में उलेमाओं को काफ़ी प्रधानता थी। अब तक हम देखें मोहम्मद बिन तुगलक तक किसी भी सुल्तान ने उलेमाओं को प्रशासन में प्रधानता नहीं दी थी। यह जबरन इस्लाम स्वीकार कराने वाला पहला सुल्तान था। शम्स बारात त्योहार को यह बड़ी धूमधाम से मनाता था। ये फखरुद्दीन गज शकर का अनुयायी था। इसने तेरह सौ चौहत्तर पचहत्तर ईस्वी में बहराइच में स्थित संत सालार मसूद गाजी के मकबरे का दो बार दौरा किया था, दर्शन किए थे। ऐसा करने वाला भी इस सल्तनत का पहला सुल्तान था। इसने महल के सारे भित्तिचित्र नष्ट करवा दिए थे, क्योंकि उलेमा उनसे अप्रसन्न थे, क्योंकि भित्तिचित्र इस्लाम में अवैध हैं। इसने सोने चांदी के बर्तन गलवाए, रेशमी व जरी के वस्त्रों के उपयोग पर प्रतिबंध लगाया और मुस्लिम स्त्रियों के दिल्ली से बाहर स्थित मज़ारों पर जाने से प्रतिबंध लगा दिया। इसने हिंदुओं को जिमी कहा और उनसे जजिया वसूला।
इसने स्वयं को खलीफा का नायब घोषित किया और मिस्र के खलीफा से दो बार मंसूर अर्थात मान्यता को प्राप्त किया। ऐसा करने वाला भी यह सल्तनत का पहला सुल्तान था। इनकी इसी वजह से आर सी मजुमदार ने कहा है कि यह सल्तनत का सबसे महान धर्मांध सुल्तान था। इसे सिकंदर लोदी या औरंगजेब का अग्रगामी कहा जा सकता है। परंतु इसकी धार्मिक नीति के कुछ अपवाद भी हमें देखने को मिलते हैं, जैसे इसने हिंदू दर्शन में दिलचस्पी ली। वो दिलचस्पी का पहलू रहा, इसने संस्कृत रचनाओं का फारसी में अनुवाद कराया ट्रांसलेट डिपार्टमेंट से, जैन मंदिरों को दान दिया और इसे संगीत से काफ़ी लगाव था, जबकि संगीत इस्लाम में हराम माना जाता है। तो इस आधार पर हम ये कह सकते हैं कि फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ की धार्मिक नीति उसकी व्यक्तिगत धर्मांधता नहीं थी, बल्कि एक राजनीतिक बाध्यता थी उलेमाओं की वजह से, क्योंकि यह इन्हीं की वजह से सुल्तान बना था। इसने शिक्षा व साहित्य को भी संरक्षण प्रदान किया, मदरसों मकतबों का निर्माण कराया, इतिहास लेखन को प्रश्रय दिया, बर्नी व अफीक को इसने संरक्षण दिया था। यह स्वयं भी फारसी का विद्वान था और फुतुहात फिरोज शाही इसने अपनी आत्मकथा लिखी थी और ऐसा लिखने वाला भी यह सल्तनत का पहला सुल्तान था। इसने संस्कृत ग्रंथों का फारसी में अनुवाद कराया था। दयाल फिरोज शाही उनमें से एक सबसे प्रमुख ग्रंथ है। इसने शिक्षा, साहित्य और निर्माण को इतना प्रोत्साहन दिया था कि इसके काल को हम शिक्षा, साहित्य व निर्माण के विकास का युग मानते हैं। फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ के शासनकाल में विद्रोह भी हुए और विद्रोह हुआ तेरह सौ छिहत्तर सतहत्तर में गुजरात में। यह राज्यपाल ने विद्रोह किया था शमसुद्दीन दमियानी ने, और इस विद्रोह को इसने सफलतापूर्वक दबा दिया था। एक विद्रोह हुआ कटेहर के राजपूत सरदार राय खरूक द्वारा, जिसे भी इसके द्वारा सफलतापूर्वक दबा दिया गया। इसके शासनकाल में कोई भी मंगोल आक्रमण नहीं हुआ। फ़िरोज़ शाह तुग़लक़ ने जो सैन्य नीति अपनाई उसकी वजह से सल्तनत की नींव खोखली हो गई, क्योंकि दिल्ली सल्तनत एक सैन्य प्रशासन था, एक सैन्य राज्य था। यहाँ शासन करने वाले मुस्लिम थे और शासित हिंदू थे, तो सैन्य व्यवस्था का मजबूत होना बेहद आवश्यक था। इसने सैन्य व्यवस्था में कुछ परिवर्तन किए। सबसे पहले हुलिया व दाग को समाप्त कर दिया, जिस व्यवस्था की शुरुआत अलाउद्दीन खिलजी कर चुका था।
इसने नगद वेतन के स्थान पर भूमि दे दी कि एक भूमि का टुकड़ा दे दिया जाता था, और जिसे था कि मान लीजिए कोई सैनिक है उसको एक भूमि का टुकड़ा दे दिया, वो इस भूमि को जोतता था और इससे जो टैक्स मिलता था उससे ही अपनी तनख्वाह निकालता था। इसने सैनिकों के पद को वंशानुगत बना दिया। अब कोई भी जो सैनिक है वो अपने बदले अपने रिश्तेदार को, दामाद के दास को भेज देता था, जिससे सैन्य व्यवस्था पूरी कमजोर हो गई। खुम्स होता था उसका चार बटा पाँच भाग सैनिकों को दिया। इस सैन्य नीति का परिणाम हुआ कि सैन्य व्यवस्था जर्जर बन गई और सल्तनत की नींव हिल गई, और जो सल्तनत का पतन मोहम्मद बिन तुगलक के समय शुरू हो गया था तो इसके समय में वो तेज हो गया। फ़िरोज़ शाह तुगलक ने कुछ सैन्य अभियान भी किए। हालांकि यह बहुत ही शांतिप्रिय सुल्तान था। इसने अपनी आत्मकथा में लिखा है कि मेरी सेना का प्रत्येक सैनिक अल्लाह का बंदा है, यदि मैं इनका रक्त बहाऊंगा तो अल्लाह को क्या जवाब दूंगा। इसका पहला अभियान रहा तेरह सौ तिरपन चौवन में बंगाल अभियान। उस दौरान यहाँ का शासक हाजी इलियास उर्फ शमसुद्दीन था, परंतु फिरोज शाह तुगलक का यह अभियान असफल रहा। तेरह सौ उनसठ में इसने फिर से बंगाल पर चढ़ाई की। उस दौरान यहाँ का शासक था सिकंदर शाह, परंतु इसका फिर से अभियान विफल रहा। इसी अभियान से लौटते हुए इसने अपने चचेरे भाई मोहम्मद बिन तुगलक उर्फ जोना खां की स्मृति में जौनपुर नगर बसाया, जो कालांतर में पूर्व के सिराज के नाम से जाना गया। इसका एक अभियान तेरह सौ साठ ईस्वी में जाजनगर अभियान रहा, उड़ीसा में जो है। यहाँ का शासक उस दौरान वीर भानुदेव था और इसी अभियान के दौरान इसने जगन्नाथपुरी मंदिर को तोड़ा। एग्जाम में पूछा गया है, आपको याद रखना है। हेनरी इलियट और एल्फिंस्टन जो उपनिवेशवादी इतिहासकार हैं, उन्होंने फिरोज शाह तुगलक को सल्तनत युग का अकबर कहा है। मुझे आशा है कि इस वीडियो ने आपके सारे फैक्ट और कंसेप्ट क्लियर किए होंगे। यदि फिर भी आपका कोई डाउट बचा है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। उससे पूर्व आप एक प्रश्न का उत्तर दीजिए। आपको गलत कथन की पहचान करनी है। विकल्प ए, फिरोज शाह तुगलक का दो बार राज्याभिषेक हुआ। विकल्प बी, इसने शरीयत के आधार पर प्रशासन चलाया। विकल्प सी, इसने अरबी में अपनी आत्मकथा लिखी। विकल्प डी, इसके शासनकाल में कोई मंगोल आक्रमण नहीं हुआ। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, महाशक्ति भारत।